हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाएंगे छत्तीसगढ़ की फेमस रेसिपी Mooli bhata ki sabji और हम इसे बनाएंगे खट्टे में, यानी कि मही बटर मिल्क में। छत्तीसगढ़ में बटर मिल्क को मही बोलते हैं। तो ये जो रेसिपी है ठंड के मौसम में छत्तीसगढ़ी लोगों के घर में तो ये पक्का कंपलसरी बनता ही बनता है और वीकली तो एक बार ज़रूर, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये छत्तीसगढ़ी लोगों का बहुत ही फेवरेट सब्जी है और इतना अच्छा बन के ये तैयार होता है। वैसे तो आप Mooli bhata की सब्जी को सूखा भी बना सकते हैं, लेकिन ये जो मही में और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है और ठंड के मौसम में इसलिए ज़्यादा क्योंकि इस समय जो मूली और ये जो बैगन होता है वो बहुत ही ज़्यादा एकदम अच्छा फ्रेश आता है, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए हम बनाते हैं। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने दो मूली को छील के एकदम बढ़िया से कट कर लिया है, गोल गोल। आप चाहे तो इसे अपने हिसाब से कैसे भी कट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने ये बैगन ले लिया, ये खट्टा वाला बैगन है, इसको मतलब बटर मिल्क में बनाया जाता है। वैसे तो बहुत अलग अलग टाइप का बैगन मिलता ही है, लेकिन ये जो गोल वाला होता है ना एकदम राउंड सा, उस वाले भाटा को बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैंने बैगन को भी कट कर लिया है। और यहाँ पे मैं तड़के पे फ़ोरन के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ मेथी के पत्ते। वैसे तो सरसों डाल के भी आप इससे बना सकते हैं, बट ठंड का मौसम और मेथी तो कंपलसरी मिलता ही मिलता है, तो मेथी डाल के हम इसे बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया और यहाँ पे हरी मिर्च ले लिया जिसे स्लिट कर लिया और इसे हल्का फ्राई करके हम इसे पहले निकाल लेंगे। और अब हम इसमें निकाल देंगे मेथी। मेथी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया धो के, और यहाँ पे सिर्फ मैंने पत्ते ही पत्ते लिए हुए हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मेथी कितना बड़े से फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मूली। मूली को यहाँ पे मैंने राउंड शेप में कट किया है, आप इसे लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं और चाहे तो इसे हाफ सर्कल में भी कट कर सकते हैं, आप जिस भी शेप में चाहे कट करें। और अब यहाँ पे कम से कम दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हल्का सा जो मूली है वो सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बैगन जो हमने कट करके रखा है। यहाँ पे एक्चुअली वीडियो जो है आ, मतलब कैमरा मैं ऑन करना भूल गई थी। तो अब यहाँ पे जो है बैगन को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया है। और अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया और इसे हम बारीक चॉप कर लेंगे। और यहाँ पे टमाटर भी एकदम बढ़िया सा मैंने कट कर लिया है। और अब यहाँ पे कम से कम सात से आठ मिनट हो चुके हैं, तो हम इसे भी एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देख सकते हैं यहाँ पे जो है बैगन और मूली काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो अब यहाँ पे हम थोड़ा सा जगह बना लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम टमाटर डाल देंगे और अब डालेंगे नमक। नमक यहाँ पे मैं वन टेबल स्पून ले रही हूँ, थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि बटर मिल्क खट्टे में है तो नमक थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और यहाँ पे हाफ टेबल स्पून मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है और हम टमाटर को थोड़ा सॉफ्ट होने तक ढक के पकाएंगे। और अब दो मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है टमाटर। आप देख सकते हैं इस तरीके से हम इसे मैश कर लेंगे और इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब यहाँ पे moolibhata जो बहुत अच्छे से पक चुका है, तो अब हम इसमें डाल देंगे मही। मही यहाँ पे मैं डेढ़ ग्लास ले रही हूँ और मही जो है काफ़ी खट्टा है, तो मैं इसमें हाफ ग्लास पानी और डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसे दही से भी बना सकते हैं, पर दही से जब बनाएंगे तो आप उसे पहले अच्छे से मिक्स कर लें, जिससे कि दही जो है वो ना फटे। और अब यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए और अच्छे से उबलने देंगे। और वैसे ये वाली सब्ज़ी में ना जो इसका रस होता है वो ज़्यादा रहता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि जो रस है वो और ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट भी हो चुके हैं, यहाँ पे एकदम अच्छे से ये पक चुका है। और मैंने इसमें डाल दिया हरा धनिया और हरी मिर्च डाल के हम इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे तो हमारी सब्जी जो है moolibhata की sabji बन के तैयार है, तो हम इसे सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने राइस ऑलरेडी बना लिया था और ये रेसिपी जो एकदम बन के तैयार है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपकी रेसिपी कैसे बनी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.